इस मॉड्यूल में हम क्लास हायरोडीनिया के three important features regeneration, reproduction और डेवलपमेंट को डिस्कस करेंगे। अब जितनी भी फाइलम एनिलिड्स के एनिमल्स हैं उनके अंदर एक ख़ास कैपेबिलिटी है जिसको हम कहते हैं Regeneration. Regeneration का मतलब ये है कि अगर उसका कोई एक बॉडी पार्ट, कोई इंजरी उसमें आ जाती है या डैमेज हो जाता है तो इन एनिमल्स में कुदरती ये सलाहियत है कि उसको ये रिप्लेस कर सकते हैं। इसी तरह से लीच के अंदर जो है Regeneration की कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। इवन इसके बॉडी को आप दो हिस्सों में डिवाइड कर दें तो एंटीरियर साइड और पोस्टीरियर साइड, एंटीरियर साइड अपना पोस्टीरियर साइड कंप्लीट कर लेगा और पोस्टीरियर साइड अपना एंटीरियर पार्ट कंप्लीट करके एक कंप्लीट इंडिविजुअल की शक्ल ये इख्तियार कर सकते हैं। जहाँ तक लीचीज़ के अंदर रिप्रोडक्शन का ताल्लुक है तो लीचीज़ जो हैं they normally produce through sexual reproduction और दे आर मोनेशियस। मोनेशियस का मतलब है मेल और फीमेल स्पीशीज़ जो हैं वो सेपरेट होंगी। कोई भी इनके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोसेस नॉर्मली नहीं होता और इनके अंदर सिंगल पेयर ऑफ ओवरीज और मैनी पेयर्स ऑफ टेस्टिस जो हैं वो मौजूद होंगे। फिर लीचीज़ जो है इसके अंदर यूजुअली एक स्ट्रक्चर मौजूद होता है जिसको हम कहते हैं क्लाइटिलम। क्लाइटिलम तीन बॉडी सेगमेंट्स की फ्यूजन से बनता है। अब क्लाइटिलम जो है ये लीचीज़ की बॉडी में थ्रू आउट द ईयर मौजूद नहीं होता, ये सिर्फ स्प्रिंग सीज़न में अवेलेबल है जब ज़्यादा लीचीज़ जो हैं वो ब्रीड करती हैं। स्पर्म ट्रांसफ़र और एग डेपोजिशन जो है नॉर्मली उसी तरह से होती है जैसे कि पहले फाइलम इसकी क्लास ओलिगोकीट्स में हमने अर्थवर्म में पढ़ा था। फिर इसमें ट्रांसफ़र्स के लिए मेल इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स जो हैं they are also available that normally transfer the sperm. कुछ लीचीज़ जो हैं इनमें ट्रांसफ़र के लिए स्पर्मेटोफोर्स जो हैं वो भी मौजूद हैं और हाइपोडर्मिक इम्प्रेग्नेशन के ज़रिए भी स्पर्म्स जो हैं दे कैन बी ट्रांसफर्ड। फिर हर इंटेगुमेंट के अंदर कुछ स्पेशल टिश्यूज़ जो हैं वो मौजूद हैं जो कि एक स्मॉल डक्ट के ज़रिए ओवरी के साथ कनेक्ट होंगे that normally receives the sperm. अब और इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर जो कि डेवलपमेंट में रोल प्ले करते हैं उनको हम कहते हैं कोकून्स। कोकून्स जो हैं ये सॉइल के अंदर डेवलप्ड होंगे या ये पानी के अंदर जो अंडर वाटर ऑब्जेक्ट्स हैं उसके साथ भी अटैच रहते हैं। कोकून्स उस वक्त तक रहेंगे जब तक फर्दर डेवलपमेंट का प्रोसेस नहीं होता। इस तरह से लीच में हम ये कह सकते हैं कि there is no larval stage and the offspring जो है they normally mature by the following spring.
अब यहाँ पे आप क्लास हिरोडीनिया में रिप्रोडक्शन के लिए देखें, यूजुअली मोनेशियस हैं। These are two separate leech species, one will act as male, other is female, and normally the process is, इनको हम मोनेशियस कहेंगे। Process of cross fertilization takes place and through this process exchange of sperm occurs, and after this exchange of sperms fertilized egg will develop, and this is the well developed reproductive system inside the body of the leech. अब चूँकि क्लास हिरोडीनिया के रिप्रेजेंटेटिव लीच जो है ये पैरासाइट है। पैरासाइट्स की इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स क्या होती है कि इनके अंदर रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो वेल डेवलप्ड है और ये जैसे ही फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस कंप्लीट होगा जाइगोट से फर्दर डेवलपमेंट का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो this is the diagram of class representative leech showing its regeneration, reproduction and development.